रादे रादे, अभी नवरात्रे आने वाले हैं, आप सभी अधिकांस सनातनी भवनों में, जो लोग सनातन धर्व को मानते हैं, उन सब के घर में मातारानी की सेवा होती है, पूजा होती है, छोटे-छोटे बाल गोपाल भी, बच्चियां भी, कन्याएं भी, नवरात्रे का ब्रत करते हैं, कई लोग कठोड साधना करते हैं, बता से से, एक लॉंग से, कई लोग कुछ भी गरहन नहीं करते हैं, कई लोग कुछ खा के ब्रत करते हैं, लेकिन अधिकांस जो अपने आपको सनातनी मानते हैं, उनमें श्रदा रखते हैं मातारानी में, वो लोग ब्रत क एक क्वेशन बार बार हमारे सामने आता है कि कुल देवी कौन है हमारी कैयों को पता ही नहीं होता है कि हमारी कुल देवी कौन है और कैयों को मालूम होता है लेकिन वो पूजा पार्ट का उतना उनका मन नहीं होता है तो बड़ी समस्या होती है कोई कह रहे हमारे काम रुक रह कोई कह रहे हमारे गर में नेगेटिव एनरजी बहुत रहती हैं, कई लोग हमारे द्वंद कलेस न जाने क्या-क्या, हमारा व्योपार नहीं चल रहा है, हमारी दुकान नहीं चल रही है, हमारा परिवार आपस में ही भाई-भाई में ब्रांतियां बनी हुई हैं, द्वंद हो कहीं कुबेर का इस्थान होता है कहीं बरुन का इस्थान होता है कहीं अगनी का इस्थान होता है वैसे हमारे घर में हमारे देवी देवताओं का कुल देवी का भी एक इस्थान होता है और एक बात मैं आपको भली प्रकास से बता दूँ अगर आप लोग समझ लें अगर हमार कुल देवी हमसे प्रसंद हो जाए हमारी कुल देवी अगर हमसे प्रसंद हो जाए तो मैं दावे से कह सकता हूँ साथ दिन में आपकी किस्मत बदल सकती मात्र साथ दिन में जो आपके काम रुक रहे हैं वो चलने लग जाएंगे आपके घर में असांती है तो वो सांती में परणित हो जाएगी आपके घर में लडाईयां बहुत होती है वो कम हो जाएगी ये सब दुन्द कैसे होते जानते हो जब हमारे देवी देवता हमसे रुष्ट होते है आज मैं आपको एक ऐसा उपाई बताने जा रहा हूँ जो आप लोगों ने बहुत कम बहुत रेर सुना होगा अगर आप इसको सचे मन से कर लें सरद्धा के साथ कर लें I promise you कि आप लोगों के जीवन के बहुत सारी समस्यां अपने आप मिट जाएंगी काम के समस्यां मिट सकती है जोब की खलेज की नेगडिव एनेरजी की अपनात शनातनी होते हैंशे सब की कूल देभी होती है लेकिन किसी को उसकी पड़ी नहीं है तो मेरे पास में एक उपचन है मैं एक उपाई बताने जा रहा हूँ आप अगर इस उपाई को करेंगे बहुत छोटा छोटा उपाय है कुछ चीजे मैं लिखवा रहा हूँ इस वीडियो के माद्यम से आप वो बस्तू लिखे ले पहले तो आप वो बस्तू लिखे ले में आराम आराम से आपको बताऊंगा आप वो बस्तू लिखते चले जाएंगे और फिर में इसका परियोग वताऊंगा कि आपको इसका परियोग क्या करना है आप बड़े साबधानी से इन चीजों को एक तो चाहिए आपको छोटा सा लाल कपड़ा एक चंदन का पाउडर जो होता है थोड़ा सा चंदन का पाउडर आप लोग ले लिजीए कलाबा चाहिए कुम कुम रोली चाहिए ये भी थोड़ी सी कुम-कुम ले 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 भी उसमें अपने पास रख लेजे अब इसका प्रियोग बताता हूँ मैं इसका प्रियोग क्या है जो छोटा सा लाल कपड़ा मैंने आपको बताया है ये सारी चीजें उसी में रख देनी हैं आपको चाहे वो हल्दी की गांट हो चाहे वो क्योला हो चाहे वो थोड़ी सी बस कि जो भी चीजे में आपको गिनाई हैं लोवान की धूब भी उसी में रख देनी है लाल चोटा सा कपड़ा होगा चोटी सी पोटली बनानी इतनी से ज्यादा बड़ी नी बना देनी है चोटी सी और लाल धागा ही चाहिए उसके लिए कलाबा का प्रियोग कर सकते हैं उसको पोटली में बंद कर दीजे सारी चीजें और सारी चीजें बंद करके पोटली बना कर उसको नवरात्रे के परथम दिन आप अपने मुक्ष दरवाजे पर कहां आगे नहीं मुक्ष दरवाजे के पीछे हमारे जो कुल देवी का इस्थान कह लिजिए या जो अस्ट देवियां हैं अस्ट शिद्धियां हैं उनका जो इस्थान है वो हमारे प्रमुक्ष जिसको मैंगेट आप लोग बोलते हैं उसके पीछे उसी के उपर प्रेंट पे नहीं बेक साइड में उसके उपर आपको ये प्रियास करके वो पोटली वहां पर बांदेने हैं और नो के नो दिन जब तक आप नवरात तरे बिर्त करेंगे पोटली वहां ही बंदी रहे बरत कीजिए जब भी आपके घर में आरती धूबती हो वहां पर भी थोड़ा साप कर दीजिए जल तो आप चड़कते अपने घर के आज़े और मातर साथ दिन में इसका प्रियोग करेंगे यह मुझे इसमें कुछ नहीं चाहिए आप से मैंने अपने निज़ स्वार्त के लिए इसको कुछ नहीं बनाया है मैंने कहीं पढ़ा मैंने आपको बता दिया इसके पीछे एक ही रीजन है कि जितने भी सुनातनी है उन सब के घरों में सुक्सानती समर्दी बनी र रहें वो भगवान के चरणों की सेबा करें अपने बच्चों को संसकारी बनाए मतर इतना सा मेरा स्वार्त है इसके लावा मेरा कोई स्वार्त नहीं आपका घर मंगल में रहे यही तो मेरा स्वार्त है तो अगर यह आप चाहते हैं तो आपका भी यह सब आनन्द में बना रहेगा और आप जितने ज्यादा ज्यादा लोगों को इस वीडियो को पहुंचा दें क्योंकि सनातनी इस बात को करेंगे ज्यादा चाओ रादे रादे